नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, अभी कुछ दिन पहले ही हमने एचएसटीडीवी का सफल परीक्षण किया था और आज एक और बड़ा परीक्षण किया है। इंडिया ने आज Abhyas Drone का सफलतापूर्वक फ्लाइट टेस्ट किया है। आज हम इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज डीआरडीओ ने सफलतापूर्वक high speed expandable aerial target, जिसे Abhyas Drone के नाम से जाना जाता है, उसका सफल टेस्ट किया और ये test interim test range Balasore Odisha से किया गया। और दोस्तों, इस टेस्ट के दौरान दो डेमोन्स्ट्रेटर व्हीकल का प्रयोग किया गया जो सफल रहा और इस व्हीकल को एक टारगेट के रूप में भी इस्तेमाल किया जा सकता है मिसाइल सिस्टम को टेस्ट करने के लिए। यानी कि दोस्तों, हम जब भी किसी एयर डिफेंस सिस्टम या फिर मिसाइल डिफेंस सिस्टम का टेस्ट करते हैं किसी टारगेट के खिलाफ, तो इस Abhyas Drone को इस्तेमाल किया जाता है। ये एक मिसाइल की तरह ही बिहेव करता है, जैसा कि युद्ध के समय पे अगर दुश्मन की मिसाइल आती है तो वो किस तरह से मिनूवर करती है और क्या-क्या चीजें अपनाती है, वही चीज इसके द्वारा देखी जाती है और मिसाइल डिफेंस सिस्टम की क्षमता को चेक किया जाता है। अभ्यास का डिजाइन और डेवलपमेंट एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट ने किया है, जो डीआरडीओ की ही एक लैब है। और इस एयर व्हीकल को लॉन्च करते समय दो अंडर स्लंग बूस्टर का इस्तेमाल किया गया। और ये Abhyas Drone एक छोटे गैस टरबाइन इंजन का इस्तेमाल करता है पावर लेने के लिए, और साथ ही इसके अंदर MEMS based inertial navigation system भी लगा है नेविगेशन के लिए, और साथ ही एक फ्लाइट कंट्रोल कंप्यूटर भी आता है जो गाइडेंस और कंट्रोल प्रोवाइड करता है। और इस व्हीकल को इस तरह से प्रोग्राम किया जाता है कि ये पूरी तरह से ऑटोनोमस यानी स्वतंत्र फ्लाइट करे, और साथ ही इसकी मूवमेंट को चेक करने के लिए ग्राउंड कंट्रोल स्टेशन का इस्तेमाल किया जाता है। और इस टेस्ट के दौरान हमें जो चीजें चाहिए थी, जिसके अंदर दोस्तों पाँच किलोमीटर का एल्टीट्यूड यानी कि कम से कम पाँच किलोमीटर की ऊंचाई तक इसे जाना था, इसकी स्पीड पॉइंट फाइव मैक तक रहनी चाहिए थी, इसकी एंड्योरेंस थर्टी मिनट की होनी चाहिए थी, और साथ ही इसकी टर्न कैपेबिलिटी टू जी होनी चाहिए थी, जो सारी चीजें इसने सफलतापूर्वक अचीव कर ली। और दोस्तों, ये इसका पहला टेस्ट नहीं था, इससे पहले भी इसके कई टेस्ट हो चुके हैं और हर बार कोई ना कोई नई चीज इवैल्यूएट की जाती है। लेकिन इस बार ऐसा लग रहा है कि अब इस ट्रायल के बाद में ऐसा लग रहा है कि जल्द ही ये ज्वाइन कर लेगा हमारी फोर्सेस को। और इससे पहले दोस्तों हम Britain से ऐसा ही टारगेट ड्रोन मंगाते थे, लेकिन वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली पड़ता था और उसकी जो लिमिटेशन होती थी वो भी हमें सहन करनी पड़ती थी, क्योंकि उसके अंदर हम कोई चेंज नहीं कर सकते थे। लेकिन चूंकि ये हमारा ड्रोन है तो इसके अंदर हम जब चाहे जैसा चाहें इसके अंदर चेंज कर सकते हैं और इसकी समय सीमा भी बढ़ा सकते हैं, इसका एल्टीट्यूड भी बढ़ा सकते हैं और इसकी स्पीड भी बढ़ा सकते हैं। तो ऐसे में दोस्तों ये आत्मनिर्भर भारत की ओर बड़ा कदम है और इसके साथ ही हमें और भी ऊंचाइयों को छूना है और ऐसा ही इंडिया करता रहेगा। धन्यवाद, जय हिंद।